हमारा जुनिवर्स इतना बड़ा है जिसका कोई अंत नहीं बिग बैंक के बाद हमारे जुनिवर्स का निर्माण हुआ और तब से लेकर आज तक हमारे जो ब्रमाण है वो फैलता ही जा रहा है हमारे जुनिवर्स में अर्बो खर्बो इस्टार, कॉमेट्स और प्लैनेट्स मौजूद है और हम रहते हैं इस डॉट वाले हिस्से में जो है हमारी पृत्वी उस पृत्वी में भी 71% पाने है और बागी बज़ा 29% हिस्सा लैंड है जिस पे हम रहते हैं अब बात करते हैं कि अर्बो खर्बो इस्टार और गलेक्सी होने के बावजूद किया इस डॉट वाले हिस्से में ही जीवन है वेल इस वीडियो में एक ऐसे कंसेप्ट के बारे में बात करने जा रहा हूं जिसका नाम है दो पैरलल यूनिवर्स यह वीडियो बहुत ही इंट्रस्टे होने वाली है इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा मैट्स में आपने पढ़ा होगा पैरलल लाइन के बारे में जो एक दूसरे के समरांतर होती है वैसे ही पैरलल यूनिवर्स का मतलब समनांतर ब्रह्मार्ण यानि हमारे जैसी एक अलग दुनिया हमारे जैसी पृत्वी और हमारे जैसे ही दिखने वाले लोग एक अलग डैमेंसन्स या आयाम में रहते है आई नो सुनने में ये एकदम साइन्स फिक्षन की किसी मूवी किदर है बड़ इस वीडियो में एक ऐसी इंफोर्मिशन शेयर करने वाला हूँ जो आपको सोचने पर मजबूर कर देगी स्टेफिन हौकेंग, आइंस्टाइन और निकोला टेसला को कौन नहीं जानता इटर्नन इंफलेशन थियोरी जो एलन गूद की द्वारत दे गई थी जो डारेक्टली पैरलल जुनिवर्स होने का सबूत देती है और दूसरी जिससे प्रूफ होता है कि पैरलल जुनिवर्स एक्जिस्ट करता है और वो है दे हजन बग अंसर्टानिटी थियोरी और ऐसे ही क्वैंटम फिजिक्स के कई सारे प्रूफ्ट एक्षिबरिमेंट समरांतर ब्रमाण होने का सबूत देते हैं समरांतर ब्रमाण में हमारे जैसे ही एक अलग दुनिया हमारे जैसे ही एक अलग प्रित्वी और हमारे जैसे दिखने वाले लोग होने का एक्सपर्ट दावा करते हैं और वो ये भी कहते हैं कि हो सकता है कि वहां हमारे जैसे दिखने वाले लोगों की उम्बर बड़ी या छोटी या फिर प्रोफेशन डिफरेंट हो सकता है एक ऐसे ही घटना जिसने पूरी दुनिया को हिला के रख दिया जुलाई 1954 जापान टोक्यो इंटरनेस्म एयरपोर्ट नॉर्मल दुने की तरह सारी फ्लाइट्स और पैसेंजर्स आ जा रहे थे दोपर की समय यूरोप से आई एक फ्लाइट वहां लैंड हुई और सारे पैसे का लाएक करती और ऊस्कार्ट्री का नाम था कुर्णों को उसक्राइट हुआ हुए उससे लिए उससे बताए कि टॉड्स नाम का देश मैप में कहीं है ही नहीं जबकि उसकी साब से वह कंट्री भजारों सालों से है उसने बताए कि यज़िए फ्रैंस और इस्पैन की उन्होंने उसका पासपोर्ट जब चेक किया तो उसके लगे स्टैंप सारे असली थे उन्हें अब भी उसके बातों पर यकीन नहीं हो रहा था उन्होंने उसके सारे डॉकुमेंट्स शेक किये ड्राइविंग लाइसेंस से लेके उसकी इंप्लॉई आड़ी तक में उसकी कंट्री का नाम मौजूद था उसने पास के एक होटल में एक रूम प्री बुक किया था जब उन्होंने उस होटल में फोन करके पूस्ताच की तो उस होटल के स्टाफ ने बताई कि उसके पास उस वेक्ट की कोई बुकिंग नहीं है तब उस ने उस होटल के प्री बुकिंग स्लीप और उसका वीजा भी दिखाया जिस पे उसकी कंट्री का ना मौझूद था वहां के सेक्यूरिटी टीम को अभी भी उस पे भरोसा नहीं हो आता उन्होंने आगे भी इन्वेस्टिगेशन के लिए उस सेक्यूरिटी की अबजर्वेशन में पास के खुटिल में रखा गया और उसकी सारे डॉकुमेंट्स जब्त कर सेक्यूरिटी रूम में रखा गया अब बस सुबह होने का इंतजार था लेकिन सुबह होते ही वह से गया था और उसकी सारे डॉकुमेंट्स भी सेक्यूरिटी रूम से गया थे इतनी तगड़ी सेक्यूरिटी होने के बावजूद भी वह और उसकी सारे डॉकुमेंट्स कहां गे किसी को कुछ नहीं पता और यह बात आस तक एक मिस्ट्री बनी होई है एक्सपर्ट का मानन दो बार तीन बार हो सकता है लेकिन इतने सारे coincidences possible नहीं वेल आजकल इन सब बातों पर कोई बिलीव नहीं करता अगर आज से 300 साल पहले कोई बोलता कि कैसे device बनेगी जिससे हम 1000 किलिमीटर दूर बैठ कर बात कर सकते हैं तो कोई बिलीव नहीं करता लेकिन आज यह possible है और वो है हमारे cell phone तो आपको पैरल उन्वर्स के बार में क्या लगता है नीचे दिए कि कमेंट बॉक्स में अपनी रहा दे सकते हैं और वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक और इसी तरह की interesting वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते हैं आपका दोस्त निखिल